हेलो हमारे semester के विद्यार्थियों, जो कि सेकेंड semester आपका स्टार्ट होने वाला है तो पहले उससे पहले बच्चा syllabus के बारे में जान लेते हैं। और आपके लिए कॉमन सब्जेक्ट इसमें सेकेंड semester में दो कॉमन सब्जेक्ट है, जो कि पहला मैथ है और दूसरा फिजिक्स है। तो आज की क्लास बच्चा फिजिक्स के लिए applied physics जो सेकेंड है उसके बारे में जानना है कि applied physics 2nd जो कि सभी विद्यार्थियों के लिए कॉमन सब्जेक्ट के अंतर्गत आता है, जो कि सबको पढ़ना है, चाहे आप सिविल से हो या आप मैकेनिकल से हो या इलेक्ट्रिकल, यानी सभी के लिए ऑल ब्रांच की बात करते हैं। तो applied physics का syllabus क्या है, कितने चैप्टर है, चैप्टर वाइज क्या-क्या चैप्टरों का नाम है, उस चैप्टर के अंतर्गत आपको क्या, कितने पॉइंट्स के नंबर मिलेंगे, उस चैप्टरों का नाम क्या है, चैप्टर के अंतर्गत क्या आपको अध्ययन करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं बेटा आपके applied physics 2nd के अंतर्गत। देखिए, और ये भी बच्चा पूरे 50 नंबर का है, 50 नंबर का थ्योरी से, यानी आपके क्लास से। प्रैक्टिकल की बात अभी हम नहीं कर रहे हैं, प्रैक्टिकल की बात नहीं कर रहे हैं, केवल थ्योरी यानी क्लास, क्लास के अंतर्गत चैप्टर वाइज। जैसे चैप्टर नंबर 1 की बात करें बच्चा कि आप देखोगे चैप्टर नंबर 1 में क्या है, wave motion and its application. देखिए पहला चैप्टर का नाम है आपके वेव मोशन है, साथ ही साथ उसके एप्लीकेशन यानी अनुप्रयोग है। तो इस चैप्टर का नाम हो गया। अब चैप्टर के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ना है, तो देखिए वेव मोशन क्या है, वेव मोशन को पढ़ेंगे। वेव मोशन में प्रकार होंगे जिसमें ट्रांसवर्स है, अनुदैर्ध्य तथा अनुप्रस्थ लॉन्गिट्यूडनल वेव्स के बारे में भी पढ़ेंगे। मोशन विच एग्जाम्पल यानी इनके एग्जाम्पल उदाहरण के साथ, साउंड एंड लाइट वेव यानी ध्वनि तथा प्रकाश गति, प्रकाश wave, relationship among wave velocity, frequency, wavelength and it application. एक एक लाइन में बताएँ तो ये कह रहा है आपसे कि आपको वेव मोशन यानी तरंग गति पढ़ना है, तरंग गति के एग्जाम्पल पढ़ने उदाहरण सहित, और उसके प्रकारों की बात करें तो अनुदैर्ध्य तथा अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ वेव मोशन, तरंग गति और उसके एग्जाम्पल। फिर उसी में आता है बच्चा आपके ध्वनि और लाइट यानी प्रकाश वेव। ध्वनि और प्रकाश वेव के अंतर्गत उसके रिलेशनशिप को पढ़ना है, साथ ही साथ velocity, frequency and wavelength में भी रिलेशन को पढ़ना है और उसके यूजेस एप्लीकेशन को पढ़ना है। पहला पॉइंट हो गया चैप्टर का। चैप्टर नंबर 1 का दूसरा पॉइंट क्या कहता है, अब देखिए चैप्टर नंबर दूसरा पॉइंट क्या कहता है, वेव क्वांटिटी वाई बराबर आर साइन, साइन ओमेगा टी। फेज पढ़ना है, कला, फेज यानी कला, फेज डिफरेंस पढ़ना है यानी कलांतर पढ़ना है बच्चा। Principle of superposition of a waves यानी आपको इसके रिलेशन यानी प्रिंसिपल के बारे में भी पढ़ना है। तीसरा चैप्टर नंबर 1 का तीसरा पॉइंट क्या कहता है, सिंपल हार्मोनिक मोशन यानी एसएचएम को भी पढ़ना है, उसके परिभाषा डेफिनेशन को पढ़ना है, कैरेक्टरिस्टिक यानी उसके कैरेक्टरिस्टिक का मतलब विशेषताएँ क्या है, गुण क्या है, क्वालिटी क्या है, एक्सप्रेशन फॉर द डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन के साथ उसका आ, कहा जाए व्यवहार कैसा है, वेलोसिटी के साथ कैसा है, एक्सेलरेशन के साथ कैसा है, टाइम पीरियड यानी आवर्तकाल के साथ कैसा है, फ्रीक्वेंसी आप कह सकते हैं आवृत्ति के साथ in HSM. Energy of a body executing SHM, simple pendulum, concept of simple harmonic progressive wave, ये तीसरे पॉइंट हो गए। चैप्टर नंबर वन का चौथा पॉइंट क्या है, कहता है फ्री पढ़ना है, free damped and forced oscillation. Oscillation इसके बारे में बात करें, दोलित्र जिसको कहते हैं हिंदी में, दोलित्र, resonance with example Q factor, ये चौथे पॉइंट में आएगा। पांचवा पॉइंट कहता है डिफिनेशन ऑफ पिच, पिच की परिभाषा क्या है, लाउडनेस यानी ध्वनि के जो अभिलक्षण वाले गुण होते हैं, जैसे पिच होता है, लाउडनेस होता है, साथ में क्वालिटी एंड इंटेंसिटी होती है of sound waves, intensity of level, उसका लेवल क्या है, उसी में आपको इको पढ़ने को मिलेगा जिसको आप प्रतिध्वनि कहते हैं। साथ में रिवाइब्रेशन, रिवाइब्रेशन यानी अनुरण, हिंदी में कहा जाता है बच्चा रिवाइब्रेशन को अनुरण किसे कहते हैं। सैबाइन फार्मूला क्या है, रिब्रेशन का टाइम विदाउट डेरिवेशन, बिना डेरिवेशन के लिख रहा है, डेरिवेशन नहीं करना है, केवल फार्मूला पढ़ना है। कोफिशिएंट ऑफ साउंड, हाँ, observation of sound, method of control revibration कि किस तरीके से आप रिवाइब्रेशन को कंट्रोल करेंगे, टाइम एंड देयर एप्लीकेशन, उसके समय का और उसके अनुप्रयोग को पढ़ना है, साथ ही साथ बिल्डिंग पे इसका क्या प्रभाव पड़ता है वो पढ़ना है। छठवां छठवां पॉइंट यानी सिक्स पॉइंट क्या कहता है, अल्ट्रासोनिक। आपने पढ़ा होगा ध्वनि के प्रकारों में, यानी ध्वनि को उसकी आवृत्ति के आधार पर तीन प्रकारों में बांटा गया बच्चा, श्रव्य ध्वनि, अपश्रव्य ध्वनि तथा पराध्वनि, है ना, अल्ट्रासोनिक, पराश्रव्य ध्वनि। तो अल्ट्रासोनिक के प्रोडक्शन के बारे में, डिटेक्शन के बारे में, प्रॉपर्टीज के बारे में, एप्लीकेशन के बारे में और इनका इंजीनियरिंग क्षेत्र में और मेडिकल क्षेत्र में क्या एप्लीकेशन है यानी अनुप्रयोग है यानी यूजेस है। चैप्टर वन है, लेकिन इसके चैप्टर वन के कितने पॉइंट है तो आप बताइएगा छह पॉइंट है। छह पॉइंट में क्या है, वेव मोशन है, लाइट वेव है, relation among the wave velocity and frequency wavelength, यानी आपसे डायरेक्ट पूछ रहा है वी एन और लैम्डा के मध्य का रिलेशन बताना है, इसका अनुप्रयोग पढ़ना है, ठीक। फिर फिर आपसे कहता है wave quantity, wave equation y बराबर r sine omega t, phase पढ़ना है, फेज डिफरेंस पढ़ना है, प्रिंसिपल के बारे में भी बताना है इनको। फिर सिंपल हार्मोनिक क्या है, इनके इनका टाइम पीरियड के अंतर्गत इस पर क्या प्रभाव पड़ता है, एसिलरेशन क्या है, एम्पलीट्यूड क्या है, इंटेंसिटी क्या है, सिंपल पेंडुलम क्या है, concept of simple harmonic progressive wave, इसके बारे में भी पढ़ना है। फिर आता है बच्चा चौथा point, free damped and force दोलित्र के बारे में पढ़ना है, रिसोसेंस विद एग्जाम्पल पढ़ना है, साथ ही में कहेंगे क्यू फैक्टर किसे कहते हैं उसको भी पढ़ना है, डिफिनेशन ऑफ पिच क्या है, लाउडनेस क्या है जो कि ध्वनि के अभिलक्षण होते हैं, क्वालिटी क्या है, इंटेंसिटी क्या है, साउंड वेव क्या है, इंटेंसिटी का लेवल क्या है, इको क्या है, साथ में रिवाइब्रेशन क्या है, इसका कंट्रोलिंग सिस्टम क्या है, बिल्डिंग में किस तरीके से इसका यूज करने को आपको मिलता है, अनुपयोग यानी एप्लीकेशन क्या है उसके बारे में भी पढ़ना है। फिर आता है ultrasonic production, deduction, properties and application and engineering and medical application. ये छह पॉइंट आपके चैप्टर नंबर वन से हैं applied physics 2nd के अंतर्गत। ओके, अब देखिए, अब आते हैं बच्चा दूसरा चैप्टर आता है। दूसरा चैप्टर देखिए, दूसरा चैप्टर है बच्चा आपके applied physics में दूसरा चैप्टर। ये syllabus आपके बीटीयूपी के द्वारा दिया गया है बच्चा। दूसरा चैप्टर आता है वेब ऑप्टिक्स। क्या आता है? Web optics. वेब ऑप्टिक्स में भी कितने पॉइंट है इसने? एक पॉइंट में डुअल नेचर यानी प्रकाश की द्वितीय द्वितीय प्रकृति जिसे कहते हैं बच्चा, ड्यूअल नेचर के नाम से जानते हैं। वेव थ्योरी क्या है of light, law of reflection and refraction, Snell's law, power, power of lens, magnification. इतने पॉइंट आपके दूसरे चैप्टर यानी चैप्टर नंबर वेब वेब टू में वेब ऑप्टिक्स के अंतर्गत है, पहला पॉइंट के अंतर्गत। दूसरा पॉइंट कहता है two sources interference, double slit interference, inter व्यतिकरण। अगर आप इंटर में पढ़ा होगा आपने व्यतिकरण, फर्स्ट semester में व्यतिकरण का कोई लेना देना नहीं था, लेकिन सेकेंड semester में बच्चा व्यतिकरण के आपके बहुत सारे कंसेप्ट मिलेंगे। टू सोर्स में व्यतिकरण क्या होगा, डबल स्लिट का, स्लिट के व्यतिकरण का वैल्यू क्या होगा, interference due to thin film, अगर पतली वाली फिल्म है तब उसमें व्यतिकरण का मान क्या होगा। फिर आता है फ्रेंसले प्रिंस, इसका जो फ्रिंस, ये फ्रेंसले जो वैज्ञानिक है इनके सिद्धांत है, तो इसको भी पढ़ना है। तीसरा पॉइंट बेटा, use of interference making highly efficient solar panel, यानी सोलर पैनल में सोलर वाला जो पैनल है बेटा उसमें व्यतिकरण का किस तरीके से उपयोग करते हैं, क्या सिद्धांत है, क्या थ्योरी है, उसको पढ़ना है। चौथा, दूसरे का चौथा पॉइंट आता है बच्चा diffraction, single slit diffraction, intensity calculation, ETC, ये पढ़ना होगा। पांचवें में आता है बच्चा ध्रुवण, पोलराइजेशन, यानी प्रकाश में आपने पढ़ा होगा प्रकाश का व्यतिकरण होता है, ध्रुवण होता है। तो ध्रुवण आप electromagnetic waves, polarisation sheet, polarisation, polarising by reflection, इसमें एक वैज्ञानिक आपके मिलेंगे ब्रेशेवर, ब्रेशेवर ला आपको मिलेगा, मेलस ला मिलेगा, यूज ऑफ पोलराइड्स, इसके यूजेस भी पढ़ने हैं। ये पांच पॉइंट आपके चैप्टर नंबर टू में है जिसका नाम है वेब ऑप्टिक्स। तीसरा आता है बच्चा, तीसरा चैप्टर आता है आपका इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं, इलेक्ट्रोस्टैटिक।
ये तीसरा चैप्टर है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में बच्चा आपके अलग अलग पॉइंट है, इसमें भी चैप्टर नंबर थ्री के कितने पॉइंट है? पाँच पॉइंट है। पहले पॉइंट के अंतर्गत कंसेप्ट ऑफ़ चार्ज, यानी चार्ज यानी आवेश का कंसेप्ट क्या है, परिभाषा क्या है, रिलेशन क्या है, मात्रक क्या है, यूनिट क्या है। साथ ही साथ कुलम्ब लॉ आएँगे। कुलम्ब का लॉ क्या है आप सभी जानते हैं, एफ बराबर one upon four pi epsilon naught Q one into Q two बटे में आर का स्क्वायर, वहाँ से कुलम्स लॉ भी देखने को मिलेगा। Electric field of point charge, यानी पॉइंट चार्ज पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का मान क्या है। Electric lines of a force and their properties, electric flux, electric potential and potential difference, ये आपके इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का पहला पॉइंट स्टार्ट होता है चैप्टर नंबर थ्री के अंतर्गत। दूसरा पॉइंट क्या कहता है बच्चा, गॉस लॉ ऑफ़ इलेक्ट्रोस्टैटिक। आपने इंटर अगर किया है बच्चा तो गॉस, गॉस का नियम क्या है, गॉस के कंसेप्ट क्या है, गॉस के फार्मूले क्या है, उसका डेरिवेशन ये ट्वेल्थ में पढ़ाया गया है। लेकिन semester के अंतर्गत आपके सेकेंड semester में, सेकेंड semester के applied physics टू में तीसरे चैप्टर के दूसरे पॉइंट में आपसे मिलेंगे गॉस का लॉ, साथ में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पर इनका सिद्धांत, एप्लीकेशन यानी इनके यूजेस क्या है। देखिए application of Gauss law to find the electric field intensity of straight charge conductor, clear conductor का, plane charged sheet and charged sphere, यानी आपको दूसरा पॉइंट मिलेगा बच्चा गॉस लॉ के इलेक्ट्रोस्टैटिक का नियम, इनका यूज कहां पर, जैसे फाइंड द इलेक्ट्रिक फ़ील्ड को प्राप्त करने में। दूसरा intensity of straight charge conductor, यानी इंटेंसिटी जो निकालना है बच्चा स्ट्रेट चार्ज कंडक्टर पर निकालना है, ये होगा plane charge sheet and charge sphere, यानी इन तीनों पर इसके मान का वैल्यूएशन किया जाएगा, पढ़ा जाएगा। तीसरा आता है बच्चा कैपेसिटर। तीसरा क्या आएगा, चैप्टर नंबर तीसरा का तीसरा पॉइंट आता है capacitor and its working principle. पहले आप पढ़ोगे कैपेसिटर किसे कहते हैं, फिर इसके वर्किंग प्रिंसिपल यानी इनके वर्किंग क्रिया सिद्धांत को पढ़ा जाएगा। फिर आता है बच्चा कैपेसिटेंस एंड इट्स यूनिट्स, इनके यूनिट्स क्या है, कैपेसिटेंस किसे कहते हैं, capacitance of the parallel plate, अगर इनको पैरेलल में जोड़े, जैसे आपने प्रतिरोध को पढ़ा, रेजिस्टेंस को पैरेलल सीरीज में क्या है और आपके सीरीज में क्या है, है ना, तो उसी तरीके से कैपेसिटर को भी दो माध्यम में जोड़ा जाता है, पैरेलल सीरीज और सीरीज। देखिए लिखा है ना सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन, संयोजित करना, किस क्रम में, सीरीज और श्रेणी और समांतर क्रम में।
आप कैपेसिटर। न्यूमेरिकल्स भी है, देखिए साफ साफ लिखा है न्यूमेरिकल syllabus में। Charging and discharge of a capacitor, इनको चार्जिंग करने की प्रक्रिया क्या है, डिस्चार्ज करने की प्रक्रिया क्या है। चौथा पॉइंट तीसरे का, dielectrical and it effects on capacitance, यानी जो डाई इलेक्ट्रिकल होते हैं इनका प्रभाव आपके कैपेसिटेंस पर किस तरीके से पड़ता है। दूसरा डाई इलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन, यानी डाई इलेक्ट्रिक का ब्रेकडाउन होता है, यानी भंजन हो जाता है, उसको भी पढ़ना है। पांचवा पॉइंट आता है बच्चा application of electrostatics in electrostatic in electrostatic precipitation of microwebs and moisturizer expression from air and gases in industry uh, for pollution control. Brief brief में पढ़ना है, ओनली ब्रीफ एग्जाम्पल के साथ, संक्षेप में उदाहरण सहित इसका व्याख्या पढ़ना है। ये होता है बच्चा चैप्टर नंबर थ्री। अब आता है chapter number four, current current electricity. Clear? Current electricity के अंतर्गत क्या है, देखिए आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे लिखा है and approved board of technical education Lucknow in a meeting held on, इतने बजे ये दिया गया है आपको, रश्मि ठाकुर सोनकर करके हैं, और ये syllabus का पूरा syllabus है आपके चैप्टर, कहा जाए applied physics 2nd का ये टोटली syllabus आपसे कंडक्ट कर रहे हैं, जो कि चैप्टर वाइज भी मिलेगा, बुक में भी ये पूरे syllabus आपके पहले पन्ने पर आपको देखने को मिलेगा। हाँ, अब देखिए बच्चा, अब आते हैं हम अपने चौथे चैप्टर का पहला पॉइंट क्या पड़ता है। पहला पॉइंट बताता है बेटा कि electric current resistance specific resistance, यानी आपसे पूछा इलेक्ट्रिक करंट क्या है, यानी धारा किसे कहते हैं, रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध किसे कहते हैं, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस यानी विशिष्ट प्रतिरोध, प्रतिरोध conduct conductance conductance specific conductance series and parallel combination, यानी आपको प्रतिरोध, धारा, इनका संयोजित क्रम, श्रेणी क्रम, समांतर क्रम for resistance, factor affecting resistance, colour coding of carbon resistance, यानी कलर कोडिंग में जो कार्बन है उस पर भी आपको प्रतिरोध लिखा है ना, colour coding of carbon resistance, ये भी पढ़ना है। ओम्स का लॉ आपको फर्स्ट में आपके एंट्रेंस एग्जाम से लेकर सेकेंड semester तक ओम्स का लॉ देखने को मिल रहा है, ठीक। सुपर कंडक्टिविटी ये भी पढ़ना है। 4.2 किरचॉफ्स लॉ क्या है बच्चा, अब यहाँ से 4.2 यानी चौथे चैप्टर में ही आपको किरचॉफ्स के लॉ क्या है, विट व्हीटस्टोन व्हीटस्टोन ब्रिज क्या है, यानी व्हीटस्टोन सेतु जिसको हिंदी में कहते हैं, यानी व्हीटस्टोन ब्रिज किसे कहते हैं, इनका सचित्र वर्णन करने को आपको भी आता है आपके एग्जाम में। एंड एप्लीकेशन, इसका यूजेस भी आता है, metre bridge and slide wire bridge, ये इसी के अंतर्गत आते हैं। तीसरा बच्चा, तीसरा पॉइंट आता है concept of terminal potential difference and electromotive force, यानी ईएमएफ।
पोटे, पोटेंटियोमीटर, ये भी पढ़ना है। चौथा पॉइंट कहता है heating effect of current, electric power क्या है, इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या है, इट्स यूनिट, यूनिट यानी मात्रक के बारे में, रिलेटिव द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम यानी न्यूमेरिकल के भी क्वेश्चन मिलेंगे। एडवांटेज ऑफ इलेक्ट्रिक एनर्जी, इसके एडवांटेज यानी लाभ क्या है, over their forms of energy example यानी उदाहरण सहित। अब देखिए यहाँ से example for, example for application DC, DC circuit का एग्जाम्पल बताना है और उदाहरण सहित व्याख्या देना है। साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट जो इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होते हैं, C R O, TV, audio video system, computer ETC, ये सभी आपके चौथे चैप्टर के पांचवें पॉइंट में मिलेंगे। अगला देखिए, अगला आता है बच्चा पांचवा पॉइंट, पांचवा आता है मैग्नेटो स्टैटिक एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। अब देखिए, अब ये पांचवें चैप्टर में भी आपके छह पॉइंट हैं। छह पॉइंट में क्या क्या है? पहला पॉइंट आता है बच्चा मैग्नेटिक पोल्स क्या है, force on a moving charge, circulating the charge, force and a current carrying wire, Hall effect, torque, torque on a current loop, ये सभी आपके पांचवें के पहले में मिलेंगे। पांचवें चैप्टर का जो प्रस्तावना है, इंट्रोडक्शन है, वहां पर ये पॉइंट मिलेगा। दूसरा मिलेगा बच्चा magnetic field due to moving charge, Biot Savart का लॉ, बायो सेवर्ट का लॉ चैप्टर नंबर पांच के अंतर्गत दूसरे पॉइंट में, due to current Biot Savart law, parallel currents, field of a solenoid, Ampere's law, Ampere's का भी लॉ है। तीसरे में, तीसरा पॉइंट फराडे का लॉ, लेंज का law, motion EMF induce electric field, ये हो जाएगा। चौथा पॉइंट आता है बच्चा चैप्टर नंबर फोर का, magnetic dipole and force on a magnetic dipole in a non uniform field, magnetization, Gauss law, the magnetism, ये आएगा आपके पांचवें में। पांचवें का पांचवा point types of magnetic material, यानी मैग्नेटिक मटेरियल्स के टाइप्स क्या है, डा-, डाया, पारा एंड फेरोमैग्नेटिक, ये इसके प्रकारों की व्याख्या, व्याख्या है, देयर द प्रॉपर्टीज के साथ। छठवां पॉइंट है application of electromagnetism in AC and DC motor and generator, ये भी देखने को मिलेगा। अगला जो कि छठवां चैप्टर आता है बच्चा सेमीकंडक्टर फिजिक्स से, और सातवां आता है आपका मॉडर्न फिजिक्स, यानी आपके पूरे फिजिक्स में सात चैप्टर हैं। फर्स्ट semester में भी आपके सात चैप्टर थे और सेकंड semester में भी बच्चा आपके सात चैप्टर हैं। सात चैप्टर में छठवां चैप्टर आता है बच्चा सेमीकंडक्टर फिजिक्स, यानी सेमीकंडक्टर के बारे में पढ़ना है। सेमीकंडक्टर में पहला पॉइंट क्या है, पहले पॉइंट की बात करें, पहला पॉइंट आता है बच्चा टाइप्स ऑफ मटेरियल इंसुलेटर के, इंसुलेटर, सेमीकंडक्टर और कंडक्टर के। टाइप्स ऑफ मटेरियल किसके किसके? सेमीकंडक्टर, इंसुलेटर और आपके कंडक्टर के। इंट्रिंसिक और इंसेंट्रिक यानी आंतरिक और बाहरी जो सेमीकंडक्टर है उनको भी पढ़ना है। पीएन जंक्शन क्या है बच्चा? PN junction diode and ETC VI characteristic यानी इनकी विशेषता, इनके गुण को पढ़ना है। दूसरा पॉइंट आता है बच्चा डायोड एज रेक्टिफायर। डायोड क्या है, रेक्टिफायर क्या है, half wave rectifier, full wave rectifier, centre tapped जिसको कहते हैं, ये भी मिलेगा आपको। तीसरा semiconductor, transistor, PNP, NP, NPN concept only. केवल देखिए यहाँ पे लिखा है कि केवल कंसेप्ट पढ़ना है, ज्यादा नहीं पढ़ना है, केवल कंसेप्ट। चौथा एप्लीकेशन ऑफ सेमीकंडक्टर डायोड, जैसे जीनर हो गया, लेड हो गया, तो एप्लीकेशन सेमीकंडक्टर में किसका एप्लीकेशन पढ़ना है, तो वो दिया है जीनर का और लेड का बस। And that transistor as amplifier और ओसिलेटर। क्लियर? ये छठवें चैप्टर का है बच्चा। अब आता है आपका सातवां चैप्टर एवं लास्ट चैप्टर, जिसको मॉडर्न मॉडर्न फिजिक्स के नाम से लिखा गया है। उसमें सातवें का पहला पॉइंट करता है लेजर। लेजर किसे कहते हैं? Laser concept of energy, energy यानी ऊर्जा का सिद्धांत, ऊर्जा एनर्जी लेवल का सिद्धांत, आयोनाइजेशन और एक्साइटेशन, पोटेंशियल, बिल्कुल पोटेंटी, हाँ, पोटें, पोटेंशियल, बिल्कुल, स्पोनेटर्स एंड सिमुलेटेड इमिशन के बारे में पढ़ना। इमिशन यानी ऊर्जा का उत्सर्जन, उसकी उत्सर्जकता, उसके सिद्धांत, उसके क्रिया सिद्धांत और उसके विश्लेषण, ये इसका पूरा हिंदी मीनिंग है। साथ में बच्चा लेजर एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक यानी लेजर का विशेषता क्या है, उसकी गुण क्या है, उसका ग्राफ कैसा बनेगा, उसके सिद्धांत क्या है। Population inversion, types of laser, देखिए टाइप्स ऑफ लेजर भी पढ़ना है, जिसमें आपको रूबी लेजर मिलेगा, रूबी लेजर और हीलियम और नियान लेजर भी मिलेगा, और इंजीनियर और मेडिकल के क्षेत्र में इनका उपयोग यानी एप्लीकेशन ऑफ लेजर। ये हो गया पहला। सातवें का दूसरा पॉइंट क्या कहता है बच्चा, फाइबर ऑप्टिक्स क्या है, फाइबर ऑप्टिक्स क्या है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या है and its application, critical angle यानी क्रांति कोण क्या है, condition of total inter, internal reflection यानी अब पूर्ण आंतरिक, पूर्ण आंतरिक का सिद्धांत पढ़ना है और पूर्ण आंतरिक सिद्धांत का कंडीशन यानी शर्तें क्या हैं, introduction the optical fibre light लाइट के बाद है progression, types, acceptance, angle and numerical approach, types of application, optical fibre communication. ये आपके सातवें सातवें चैप्टर का दूसरा पॉइंट है। तीसरा एवं लास्ट है बच्चा introduction of nano technology. Nano technology यानी नैनो टेक्नोलॉजी क्या है, नैनो पार्टिकल्स क्या है और नैनो मटेरियल क्या है। तो यानी कुल मिला जुला के तीसरा पॉइंट नैनो से है, यानी नैनो के नैनो का सिद्धांत क्या है, नैनो का इंट्रोडक्शन क्या है, नैनो नैनो टेक्नोलॉजी किसे कहते हैं, नैनो पार्टिकल्स क्या है और नैनो मटेरियल्स क्या है। ये पूरा आपका मॉडर्न कहा जाए फिजिक्स के अंतर्गत। Applied physics में बच्चा जो कॉमन सब्जेक्ट आपका है सभी विद्यार्थियों के लिए, और इसमें टोटल बच्चा आपके सात चैप्टर है और सातों चैप्टर का हमने पूरा आपको कहा जाए एक संक्षेप में उनसे आपका परिचय कराया। संक्षेप में परिचय बोला जाए कि चैप्टर के अनुसार उनका नाम क्या है, चैप्टर के अनुसार उनका नाम क्या है और उस नाम के अनुसार उनके एक चैप्टर में कितने पॉइंट्स आपको पढ़ने हैं, पूरा ब्रीफ में बताया, बेहतरीन बताया। चैप्टर वन का नाम बच्चा आपके wave motion, wave motion and its application है। इसमें छह पॉइंट मिलेंगे, पूरे छह पॉइंट में ये आपका चैप्टर खत्म होगा। दूसरा चैप्टर बच्चा वेब ऑप्टिक्स है। वेब ऑप्टिक्स के अंतर्गत आपको पाँच पॉइंट मिलेंगे, पाँचों पॉइंट के अनुसार ये चैप्टर कंप्लीट होगा। तीसरा चैप्टर है बच्चा इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रोस्टैटिक में आपको चार्ज यानी धारा का नियम क्या है, प्रतिरोध क्या है, कूलाम्ब क्या है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या है, application of Gauss Gauss law क्या है, फाइंड द इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, पैरेलल और parallel plate capacitor series and parallel में इनका कॉम्बिनेशन क्या है, न्यूमेरिकल क्या है, डाई इलेक्ट्रिक क्या है, साथ ही application of electrostatic in electrostatic के बारे में ये पूरा आपका तीसरा चैप्टर है। फिर आता है करंट इलेक्ट्रिसिटी जो कि चौथा चैप्टर है, और चौथे चैप्टर को बच्चा इसने पाँच पार्ट में डिवाइड किया है, जिसमें electric current, resistance, specific resistance, conductance, specific conductance, series and parallel combination combination of resistance, factor of affecting resistance, colour coding of carbon resistance, ये सभी आपके ओम्स लॉ, सुपर कंडक्टिविटी, ये सभी आपके चौथे चैप्टर यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंतर्गत है। उसी में आपको किरचॉफ का लॉ मिलेगा, व्हीटस्टोन सेतु ब्रिज मिलेगा, है ना, व्हीटस्टोन ब्रिज मिलेगा, और इसके एप्लीकेशन में मीटर ब्रिज और स्लाइड ब्रिज को भी पढ़ना पड़ेगा। टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स क्या है, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट क्या है, इलेक्ट्रिक पावर क्या है, इलेक्ट्रिक एनर्जी एनर्जी क्या है, इसका यूनिट्स क्या है, न्यूमेरिकल भी है बच्चा, इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज सब पढ़ना है। Example application of DC circuit, various electrical and electronics equipment such as CRO, TV, audio, video system, computer ETC. ये पूरा चौथे चैप्टर का प्रारूप है। फिर आता है बच्चा पांचवा मैग्नेटियो और स्टैटिक एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ये आपके पूरे पाँच चैप्टर में है। छठवें में आता है बच्चा सेमीकंडक्टर फिजिक्स, केवल सेमीकंडक्टर Types of material, insulator, conductor या सेमीकंडक्टर के बारे में पढ़ना, डायोड रेक्टिफायर को पढ़ना, half wave full wave rectifier को पढ़ना, semiconductor, transistor, PNP, NPN concept only, application of semiconductor, diode, Zener and LED and the trans, trans, uh, transistor as the amplifier of and accelerator. ये पूरे आपके चैप्टर नंबर सिक्स का है। सातवें में बेटा आपको मॉडर्न फिजिक्स, जैसे कि मॉडर्न फिजिक्स की बात करें, आधुनिक भौतिकी की बात करें, जिसमें आपको लेजर देखने को मिलता है। लेजर के अंतर्गत आपको कंसेप्ट ऑफ एनर्जी लेवल आपको देखने को मिलेगा, लेजर के प्रिंसिपल मिलेंगे। टाइप्स ऑफ लेजर में रूबी लेजर हुआ, हियान और नियान लेजर हुआ, और इसका साथ ही साथ इंजीनियरिंग एंड मेडिकल में एप्लीकेशन ऑफ लेजर को भी पढ़ना पड़ेगा। ये आ, कहा जाए आधुनिक भौतिकी का चैप्टर नंबर सेवन का पहला पॉइंट है। दूसरे में आएँगे बच्चा तो फाइबर ऑप्टिक्स पढ़ेंगे, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन किसे कहते हैं, कैसे ये होता है, इसका शर्त क्या है, कंडीशन क्या है और इसका यूजेस क्या है। इसी में आपको क्रिटिकल एंगल मिलेगा, टाइप्स ऑफ क्रिटिकल एंगल्स में इनके भी कंडीशन है। साथ ही साथ आपको application of optical fibre in communication, संचार के क्षेत्र में इसका किस तरीके से अनुप्रयोग है वो देखने को मिलेगा। और तीसरा एवं लास्ट पॉइंट सातवें चैप्टर का introduction introduction to the nano technology, nano particles and nano materials, ये मिलेगा। बहुत कहा जाए न ज्यादा टफ है न ज्यादा इजी है, लेकिन नया है आपके लिए, बेहतरीन तरीके से नया है, क्योंकि नए फिजिक्स की शुरुआत करेंगे सेकेंड सेमेस्टर में और एक नए उम्मीद के साथ और एक नए किरण के साथ और एक नए जोश के साथ पूरा का पूरा syllabus के अनुसार पहले चैप्टर खत्म किया जाएगा। जैसे कि आपने देखा है कि सबका चैप्टर रह जाता है भाई, लेकिन आपके अनुराधा मैम का पूरा चैप्टर syllabus के अनुसार एग्जाम से एक महीना पहले ही खत्म करके देते हैं। तो एक बार शानदार तरीके से सभी विद्यार्थी नए जोश के साथ और नए एनर्जी के साथ क्लास में आने के लिए भाई आप सभी लाइक और शेयर करिएगा। और ये केवल ओनली सिर्फ किंतु परंतु ये फिजिक्स का applied physics physics की बात करें ऑल ब्रांच के लिए जिनमें applied physics 2nd का पार्ट है, तो उन सभी विद्यार्थियों का हमारी क्लास RACEVA SEMESTER की क्लास में सभी का स्वागत है। और ये स्टार्ट भी करेंगे, syllabus का इंट्रोडक्शन कराए, यानी चैप्टर अगला पहला स्टार्ट होने वाला है। तो एक बार शानदार तरीके से लाइक और शेयर हो और बेहतरीन तरीके से सभी विद्यार्थियों का हमारी क्लास में उपस्थिति यानी आपका अटेंडेंस लगना चाहिए लाइक करके। तो ये आपका बच्चा पूरा फिजिक्स का कहा जाए syllabus था, एक बार आप भी देख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, क्योंकि क्लास जब स्टार्ट करते हैं तो आप पूछते हैं मैम जी syllabus क्या है, syllabus में है, पढ़ना जरूरी है, आएगा, तो बच्चा जो syllabus में दिया है वो तो एग्जाम में आना निश्चित होता है। तो चलते हैं भाई आपके कहा जाए सेकेंड सेमेस्टर की तैयारी के लिए पहले चैप्टर का शुरुआत करेंगे। जो विद्यार्थी नए हैं, फर्स्ट टाइम अगर क्लास में आए हैं तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।